Friends, myself Dr. Sachin Goswami welcome you on my YouTube channel Dr. Sachin Goswami's English classes. दोस्तों, जिस घड़ी का आप इंतज़ार कर रहे थे वो घड़ी अब आ गई है, क्योंकि आपको इंतज़ार था आपकी परीक्षाओं का। मेरे पास भी कमेंट्स की झड़ी लगी हुई थी कि सर हमारे एग्ज़ाम्स कब होंगे, प्लीज़ बता दीजिए। और बच्चे बहुत परेशान थे, बहुत ज़्यादा डाउट वाली कंडीशन में थे। तो माय डियर स्टूडेंट्स, अब आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो आपके एग्ज़ाम्स हैं वो अब डिसाइड कर दिए गए हैं। यूनिवर्सिटी ने डिसाइड कर दिया है कि आपके एग्ज़ाम्स जो है वो 10 जून से होने हैं। तो आपके एग्ज़ाम्स की जो डेट है साथियों वो है 10 जून। 10 जून से स्टार्ट हो रही हैं विश्वविद्यालय की परीक्षाएँ, और इसके साथ-साथ जो प्रैक्टिकल्स हैं वो भी कराए जाएंगे। जिन बच्चों के प्रैक्टिकल छूटे हुए हैं या फिर जिनके प्रैक्टिकल अभी तक नहीं हो पाए हैं तो उनके प्रैक्टिकल्स भी कराए जाने की योजना बनाई जा रही है। और इसका जिम्मा जो विश्वविद्यालय है उन्होंने कॉलेजेस को दिया है कि कॉलेज अपने माध्यम से विद्यार्थियों के प्रैक्टिकल्स कंडक्ट कराए। और वो पहले क्या होता था, यूनिवर्सिटी एक्सपर्ट्स भेजती थी, लेकिन अब क्या है, कॉलेजेस को एक्सपर्ट्स लाने हैं और वो दूसरे कॉलेजेस से जो रिटायर्ड शिक्षक हैं उन्हें लेकर आ सकते हैं, या फिर जो शिक्षक कार्यरत हैं उनको उनके माध्यम से भी वो प्रैक्टिकल करा सकते हैं। इसके साथ-साथ मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपकी परीक्षा प्रणाली में भी हुआ है बहुत बड़ा बदलाव। जैसे पेपर होने थे अब वैसे नहीं होंगे, उसके प्रारूप को बदला गया है। अब किस प्रकार से प्रारूप चेंज हुआ है वे भी, यह भी मैं जानकारी आपको देने वाला हूं। लेकिन उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर देना, शेयर और कमेंट जरूर करना। और दोस्तों, इस प्रकार की जो न्यूज़ है वो मैं आपके लिए अक्सर लेकर आता रहता हूं, और इसके साथ-साथ इस चैनल पर मैं कॉम्पिटेटिव इंग्लिश और इसके अलावा एकेडमिक इंग्लिश की भी तैयारी करा रहा हूं। तो स्टार्ट करते हैं कि ये न्यूज़ क्या है, ये मैं आपको बता देता हूं। 10 जून से परीक्षा होनी है, कॉलेजों को प्रैक्टिकल का जिम्मा दिया गया है। मेरठ सहारनपुर मंडल के 9 जिलों के कॉलेजों में चौधरी चरण सिंह विद्यालय ने स्थगित परीक्षाएं 10 जून से कराने का प्रशासन को एक प्रस्ताव भेज दिया है। और यहां तक कि जो अगर जो प्रशासन इस पर मोहर लगा देता है तो जो परीक्षाएं हैं वो 10 जून से करा दी जाएंगी। विश्वविद्यालय ने प्रथम से अंतिम वर्ष की सभी परीक्षाओं के समय में कटौती को हरी झंडी दे दी है। ये जो समय है इसमें कटौती की जाएगी। अब कटौती क्या होगी ये भी मैं आपको बता देता हूं। विश्वविद्यालय ने ऑनलाइन परीक्षा कराने से इनकार कर दिया है। ऑनलाइन परीक्षाएं अब नहीं होंगी, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट्स का ये सवाल था कि सर हमारी ऑनलाइन परीक्षाएं होंगी क्या? अगर जो ऑनलाइन परीक्षाएं होती तो बहुत अच्छा होता आपके लिए, लेकिन ऑनलाइन परीक्षाएं अब नहीं होंगी।
कुलपति प्रोफेसर ए के तनेजा की अध्यक्षता में हुई ऑनलाइन परीक्षा समिति की बैठक में उक्त निर्णय हुआ। विश्वविद्यालय ने परीक्षा, प्रैक्टिकल एवं मूल्यांकन पर प्रस्ताव तैयार करते हुए शासन को भेजा है। बैठक में pro VC pro, pro Y Vimla, registrar Dhirendra Kumar Verma, परीक्षा नियंत्रक doctor Ashwani Kumar, professor Jaymala, professor Veerpal, professor M K Gupta, professor Jagveer Bhardwaj, professor A K Chaubey, professor J K Dhaka, professor Yogendra Singh, doctor Sudhir Kumar, doctor Chamanlal, doctor Seema Jain, doctor Rekha Tiwari, doctor Anjali Mittal और मितेंद्र गुप्ता मौजूद रहे। ये जो मीटिंग की गई, ये इन सभी के बीच में मीटिंग हुई। यह निर्णय लिए गए, ऐसे होगा काम। मूल्यांकन, विश्वविद्यालय ग्रीन और ऑरेंज जोन में मूल्यांकन कराएगा, रेड जोन में मूल्यांकन नहीं होगा। ग्रीन और ऑरेंज जोन में मूल्यांकन कराया जाएगा। पहले क्या होता था, विश्वविद्यालय में मूल्यांकन होता था, लेकिन अब इसमें परिवर्तन कर दिया गया है, कॉलेजेस में मूल्यांकन किया जाएगा ताकि आपके रिजल्ट में भी कोई देरी ना हो, और ग्रीन और ऑरेंज जोन में मूल्यांकन कराया जाएगा। निगरानी के लिए विश्वविद्यालय स्तर पर मूल्यांकन नियंत्रण और कॉलेज स्तर पर समन्वयक नियुक्त होंगे। विश्वविद्यालय कॉलेजों को कॉपी और ओएमआर की बार कोडिंग कराते हुए भेजेगा। विश्वविद्यालय कमिश्नर को पत्र लिखकर शिक्षक कर्मचारियों को पास जारी करने की अपील की है ताकि कोई दिक्कत ना हो। बात हम प्रैक्टिकल की करें तो विश्वविद्यालय ने कॉलेजों को प्रैक्टिकल कराने का अधिकार प्राचार्य को दे दिया है। प्राचार्य अपने कॉलेज को छोड़ दूसरे कॉलेज के कार्यरत या रिटायर शिक्षकों को बुलाकर प्रैक्टिकल करा सकते हैं। अभी तक प्रैक्टिकल के लिए विश्वविद्यालय परीक्षक बनाकर भेजता था, लेकिन इस छूट से कॉलेजों में कम समय में प्रैक्टिकल कराए जा सकेंगे। कोरोना संक्रमण के चलते यह छूट दी गई है। विश्वविद्यालय का प्रस्ताव 10 जून से लंबित परीक्षाएं कराने के अनुसार यदि शासन अनुमति देता है तो 10 जून से परीक्षाएं कराई जाएंगी। विश्वविद्यालय के अनुसार ऑब्जेक्टिव परीक्षाएं अब 2 घंटे में होती हैं। विश्वविद्यालय इसे 1 से 1.5 घंटा कर सकता है। यहां पर आपको ध्यान देने की जरूरत है, जो 2 घंटे की परीक्षा है वो 1.5 घंटे में हो सकती है। अब किस तरह से पेपर आएगा या फिर वही पेपर रहेगा, इस पर मैं विश्लेषण करूंगा इस न्यूज़ को पढ़ने के बाद में। और इसी तरह प्रथम वर्ष और द्वितीय वर्ष की परीक्षाओं को 2 घंटे किया जा सकता है। आपका समय 3 घंटे हुआ करता था, उसे 2 घंटे किया जा सकता है। अश्विनी कुमार के अनुसार शासन ने अनुमति के समय पर निर्णय होगा। इसके लिए विश्वविद्यालय अलग से जो रणनीति है वो तैयार करेगा। अभी केवल इतना ही तय किया गया है कि परीक्षा की कटौती करते हुए कम समय में लंबित परीक्षाएं कराई जाएं। सामाजिक दूरी का भी विशेष ध्यान रखा जाएगा, सोशल डिस्टेंसिंग के हिसाब से विशेष ध्यान रखा जाएगा, केंद्रों की संख्या बढ़ाई जाएगी और बच्चों को दूर-दूर बैठाया जाएगा। तो इस तरह से आपकी परीक्षाएं होंगी। साथियों, अब मैं इसका विश्लेषण कर देता हूं। सबसे पहली बात तो 10 जून से डिसाइड की है परीक्षाएं कि 10 जून से होनी है, लेकिन अब ये बात कि क्या 10 जून से पक्की परीक्षाएं हो जाएंगी, क्या ये निश्चित हो चुका है? ये अगर जो विश्वविद्यालय की माने और विश्वविद्यालय की तरफ देखें और वर्तमान परिस्थितियों की तरफ देखें तो इसके चांसेस ज़्यादा हैं। यहाँ पर हमें चांसेस लग रहे हैं कि परीक्षाएं 90% 10 जून से स्टार्ट हो जाएंगी, क्योंकि जिस प्रकार से लॉकडाउन में भी छूट मिलने के आसार दिख रहे हैं तो उस तरह से परीक्षाओं को लगता है कि 10 जून से स्टार्ट करा दिया जाएगा। बस एक हरी झंडी मिलनी है प्रशासन से, क्योंकि प्रशासन को नोटिस इसका जा चुका है। एक अब इसमें क्या होगा, प्रशासन जो है यहाँ पर अपना जवाब दे देगा। प्रशासन का जवाब हार्डली ये मैं कहता हूं कि इस हफ्ते में आ जाएगा, विद इन दिस वीक प्रशासन का जवाब आ जाएगा और उस जवाब को भी मैं आप पे, आपके पास सबसे पहले पहुंचाने की कोशिश करूंगा। दोस्तों, मैं आपको ये बात बताना चाहूँगा कि जो भी जो सटीक न्यूज़ होती है और जो सबसे तेज़ न्यूज़ होती है वो मैं आपको बहुत जल्दी इस चैनल के माध्यम से दे देता हूँ। अगर आपने अभी तक भी मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना साथियों। अब हम बात करते हैं कि ये समय की जो दो घंटे और डेढ़ घंटे वाली बात कही गई है, जो ऑब्जेक्टिव पैटर्न होता था, इसमें क्या होता था कि आपका दो घंटे का पेपर है और सौ क्वेश्चंस आते थे और आपको दो घंटे में वो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस करने होते थे। लेकिन अब उसका समय घटाया जाएगा, एक घंटे या डेढ़ घंटे का किया जाएगा। लेकिन अब बात ये उठती है कि क्या एक और डेढ़ घंटे में हमें उतने ही क्वेश्चंस करने होंगे, क्या उतने ही क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने होंगे? ये सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क है। तो इस पर अभी डिसीजन लेना बाकी है, क्योंकि ऐसा नहीं हो सकता। अगर जो ऐसा होता है तो इस बात का तो विद्यार्थी भी विरोध करेंगे और इस वजह से ऐसा नहीं हो पाएगा। तो इसमें क्या होगा, पेपर में कहीं ना कहीं कटौती की जाएगी। अगर जो शो क्वेश्चंस है तो हो सकता है, अगर जो बिल्कुल हाफ टाइम कर दिया है, दो का एक घंटा कर दिया है, तो हो सकता है क्वेश्चंस भी हाफ ही हो जाएं। तो लेकिन इस पर अभी डिसीजन नहीं हुआ है। जैसे ही इस पर डिसीजन होता है उसकी भी न्यूज़ मैं आपके लिए लेकर आऊंगा कि आपके पेपर का प्रारूप क्या होगा। ऐसे ही तीन घंटे वाले जो पेपर हैं वो दो घंटे में कर दिए जाएंगे, उसमें भी क्वेश्चंस में कटौती की जाएगी। ऐसे पूरे पूरे चांसेस हैं, क्योंकि ऐसा होना पॉसिबल नहीं है कि बच्चे को एकदम बर्डन डाल, डाल दिया जाए कि तीन घंटे वाला पेपर है आप मुझे दो घंटे में करके दो, ऐसा होना पॉसिबल नहीं है। तो उसमें कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ कटौती होगी। क्या कटौती होगी, पेपर का पैटर्न कैसा होगा, किस तरह से पेपर आएगा, तो वो मैं आपको अपनी जो नेक्स्ट वीडियो है, जैसे ही यूनिवर्सिटी क्लियर करती है इस कॉन्सेप्ट को, तो उसमें मैं आपको बता दूंगा साथियों कि किस प्रकार से आपका पेपर आने वाला है, पेपर का पैटर्न क्या होने वाला है। लेकिन फिलहाल आप ये समझिए कि CCS UNIVERSITY ने यूजीसी की गाइडलाइंस को नहीं माना है, क्योंकि यूजीसी ने कहा था जून में छुट्टी रखिए।
जून में समर ब्रेक दे दीजिए, लेकिन CCS UNIVERSITY ने नहीं माना है, तो जुलाई से यहां पर डिसाइड किया गया है कि एग्जाम्स कराए जाएंगे। जो मेन एग्जाम्स हैं वो कराए जाएंगे, चाहे वो रेगुलर स्टूडेंट्स के हों, चाहे वो प्राइवेट स्टूडेंट्स के हों, चाहे वो सेमेस्टर प्रणाली के स्टूडेंट्स के हों। तो साथियों, इस प्रकार से आपके एग्जाम्स होने हैं। अब जो आगे की न्यूज़ है वो मैं आपके लिए लेकर आऊंगा कि पेपर का पैटर्न क्या होगा, तो प्लीज़ इस चैनल पर बने रहिए। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, इस पर कमेंट जरूर कर देना साथियों, और please share this video also among your friends. Thank you very much. Yours doctor Sachin Goswami.